पिछले 13 सालों से छोटे पड़दे के सबसे मशूर शो रहे जो हर हफ़ते TRP रेटिंग में हमेशा टोप पर रहा सब टीवी का पॉपलर शो तारक मैता का उल्टा चश्मा वैसे तो शोव में काफी नामी कलाकर मोजूद हैं लेकिन सबसे सीनिर एक्टरों में से मोजूद जो पिछले 54 सालों से एक्टिंग जगत से जुड़े हैं वैं हैं तारक मैता का उल्टा चश्मा में नटू काका का रोल निभाने वाले कलाकर घंशाम नायक उत्री गुजरात के एक छोटे से गव उन्धई में जन में 12 मैं 1944 को घंशाम नायक पिछले 54 सालों से अभिने की दुनिया से जुड़े हैं घंशाम नायक को एक्टिंग विरासत में मिली है उनका पूरा परिवार गुजराती लोगनाटक हवाई से जुड़ा है हवाई वै अलाकार को समवाद करने के साथ साथ कई अलग अलग शैलियों में गाना भी पड़ता है गंशाम जी का पूरा जेवनकाल संगर्शों से ही भरा था तारक मैता शो का हिसा रहने से पहले वै कई गुजराती और हिंदी फिल्मों में भी नजर आ चुके थे साल 1956 में अपने पूरे परिवार के साथ मुंबई शिफ्ट हो जाने के बाद मुंबई के ही एक स्कूल सेट एनल से अपनी शुवादी पड़ाई पूरी करी और महज सिर्फ 16 साल की उमर से ही बाल कलाकार के रूप में वह साल 1960 में आई हिंदी फिल्म मासुम का हिसा रहे जिसके बाद अपनी पड़ाई को आगे जारी रखते हुए वह बाल कलाकार के तोर पर और कई हिंदी फिल्मों में भी नजर आए जैसे की सीता राम रादेशाम और बालक दुरूफ गंशाम जी साड़े तीन सो से भी जादा हिंदी और गुजराती फिल्मों में नजर आ चुके हैं और वह सो से भी जादा गुजराती नाटकों का भी हिसा रहे हैं गंशाम जी ने ऐसा भी समय अपने जीवन में देखा है जब 12-18 घंटे काम करने के बाद उन्हें मातर सिफ 3 रुपे ही मिला करते थे अपने पूरे करियर में गंशाम जी ने इतना स्ट्रगल करा है कि अपने घर का रेंड देने के लिए भी उनके पास पैसे नहीं हुआ करते थे उन्हें अपने दोस्तों से पैसे मांगने पड़ते थे ताकि वह अपने घर का किराया दे सके लेकिन अपने काम के प्रती वह इतने इमानदार थे कि एक बार की बात है उस जमाने के सबसे लेजंडरी एक्टरों में शुमार केदार शर्मा जी जब किसी कलाकार की अदाकारी से संतुष्ट हो जाते थे वह उन्हें एक चवन्नी उपहार स्वरूप उन्हें देते थे आज से करीब 25 से 30 साल पहले एक चवन्नी की उतनी ही किमती जो आज के समय 10,000 के बराबर है जब एक बार घंशाम जी को एक मूवी का सीन शूट करने के लिए कहा गया तब बिना ग्लिसरीन लगाए उन्होंने इतना शांदर अभीने किया जो केदार शर्मा जी को इतना जब केदार शर्मा जी ने चवन्नी देने के लिए अपनी जेब में हाथ बढ़ाया तब उनके पास जो भी चवन्नी थी वह सब खतम हो चुकी थी तब केदार शर्मा जी ने उने दो रूपे का नोड दिया जिसे गंशाम जी ने अपने पास आज भी संबाल कर रखा है तारक मैता का उल्टा चश्मा का हिस्सा बढ़ने से पहले वे और भी कई धारवाईकों का भी हिस्सा रहे जैसे की फिलिप्स टॉप टैन, खिचडी, एक महल सपनों का दिल मिल गए और सार्थी लेकिन उनके जीवन का संगश तब जाकर पूरा हुआ जब वे है तारक मैता श कर चुके हैं धारवाईक सार्थी में, जब तारक मैता की कास्ट के लिए नटू काका के किरदार की तलाश हो रही थी तब लेजंडरी एक्टर दिलिप जोशी ने घंशाम जी का नाम आसिद मोदी को बताया था, शो में जेठलाल की दुकान के मैनेजर का नाम नटू का का घंशाम जी के द्वारा ही रखा गया था और अपने गाउं उन्धाई का नाम भी नटू काका के नाम में इस्तमाल करने का विचार भी खुद घंशाम जी का ही था, घंशाम जी साड़े तीन सो से भी जादा हिंदी और गुजराती फिल्मों में अपने अभिने के दम पर न लेकिन अब घंशाम जी का विचार है वह किसी भी और दूसरे प्रोजट का हिस्सा नहीं बनना चाते, वह तारग मैता शो से ही संतुष्ट हैं, कुछ ही दिनों पहले ये खबर आई थी कि वह कैंसर से डियागनोस हुए हैं, हम आशा करते हैं कि वह जल्दी ही एक शांदर अपसी करेंगे तारग मैता का उल्टा चश्मा में, घंशाम जी ने अपने पूरे जीवन काल में बहुत संगश करा है, आज का यूथ तो इतना जेल ही नहीं पाता, जो घंशाम जी ने अपने जीवन में जेला है, हमें भी उनसे ये सीखना चाहिए और अपने व्यक्तित म में इसे उतारना चाहिए जिससे हम कुछ बड़ा और अच्छा हासिल कर सके, that's all in this video, thanks for watching, please video को like and share जरू करियेगा,